आप लोग देख रहे हैं सामने प्लेट में मटन करी रोटी और चावल खाने का चैलेंज होने चल रहा है यह चैलेंज कैसे लगेगा आईए पॉन लहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं अमेजिंग लहाबादी चैनल सब्सक्राइब है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं आप मटन करी के साथ में लगा हुए रोटी और चावल तो हमारा साथ रोटी चावल मटन करी हिटिंग चैलेंज है और इस चैलेंज में पूर्चन जी और महेश जी और पकास जी तीन चैलें हैं यार देखना की सबसे हैं yeah कि तेनों लोगों को चलू कर दीछे और यहां पर फौक्स के साथ कॉतर कर है तो देखते हैं कितने समय में साथ रोटी मटन करी और चावल को कम्प्लीट करते हैं और फूल चंद पूरी तरह से मस्ती में आ चुके हैं सोच रहे हैं कि हमारे बाएं हाथ का खेल है हम उड़ा देंगे बहुत जल्दी लेकिन ध्यार रहे और महेज भी अपने आपको पूरी फोकस करें कि तो यह लोग फोकस करेंगे तो यह लोग तोड़ा सा गरवाद करते हैं और कहाना काइन चाहें और कहीं से पीशेंग को सोड़ सकते हैं तोड़ा हड़ी में अरज गया है और देखते ही देखते लगभग लगभग सभी तीन के तीनों चैलेंजर अपना परफार्मेंट दिखाना चालू कर दिये हैं वह प्रकाश और फूल तरीके से मंझिल के और भाग रहे हैं और अईसा लग रहा है कि इनके तीनों लोग सुपर्रोबर की तरफ भाग रहे हैं लेकिन चावल और रोटी साथ में लेकर चल रहे हैं तो देखना है कि क्या कमाल करते हैं और फूल चंद थोड़ा सपने आपको इस समय जच करना चालू कर दिये हैं और फूल चंद जी का पूरी तरह से नकल उतारते चल रहे हैं कि फूल चंद जाएंगे वह इसे हम भी भागेंगे हो सकता है कि रास्ते लाड़ लड़के गिरेंगे दोनों लोग नहीं तीनों ही चैलेंजर बहुत बढ़िया कर रहे हैं और तीनों जो बहादुरी लगाएं उसी बहादुरी के साथ चैलेंज में आगे चलना होगा हां बहुत गजब दो मिनट 30 सेकेंड की उपर टाइमर जा चुका है और अभी ये लोग पूरी तरह से हड़ी पेकावडी खेलना चालू किये हैं बहुत गजब तरीके से जो ब्रेकर के रूप में है मतन की पीसे उस अपने कबजे में करें और इस समय फोल्चंद महेश बहुत ही गजब तरीके से आगे भाग रहे हैं और सोच रहे हैं कि क्यों ना इनाम के रासी लिया जाए प्रकास का नट बोल्ट थोड़ा सा हलका सा धीला चल रहा है मशीन खरकराहाट की आवाज कर रही है और अब महेश जी आ गए हैं और आज दिखा देना चाहते हैं महेश जी कि आज हम फूल्चंद को भी हरा देंगे और और जो इनाम की राशी है उसको लेकर ही जाएंगे और देखते ही देखते महेश आ चुके हैं अपने परफार्मेंट्स में पूरी तरह से पूरी तरह से चाहले मिलाए थे लेकिन फिर भी अंजाम दे दिये तोड़ लिया हैं उसके बाद चैलेंज में और तक्निक के साथ आए हैं और यहीं टेक्निक चाहिए अगर जीतना है तो नहीं तो समझ चलिए पूरी तरह से आप पीछे हो जाएंगे और यहां पर फूल् देखते ही देखते बहुत ही गजब तरीके से लेकिन अपनी पाली समारते हुए बहुत तेजी से भाग रहे हैं सोच रहे हैं कि क्या हुना हम जल्दी से जल्दी इस चैलेंज को समात करें कर लेंगे तो इनके लिए प्लस पॉइंट हो जाएंगे तो प्लस पॉइंट थोड़े से बढ़ा जाएंगे बहुत गजब और देखते ही देखते फूल चन्द भी अपना एकसी लेटर पूरी तरह से दौड़ा दिये हैं सोच रहे हैं अगर महेस आगे भाग जाएंगे इनायम कराशी हमारे हां से छूट जाएगा गजाव यार और जो मतन की पीछ से महेस उसको भी पूरी तरह से समाथ कर दिये हैं दो जो और रोटी तो रहे हैं और और प्रकाश जी अभी रोटी यो में ही खेल रहे हैं रोटी खतम होगी तब ही बोटी में खेलेंगे उसके बाद जो है कहीं चावल में आएंगे अगर रोड़ गज्याप और अब इसा लग रहा है कि महस्त पीछे हो सकते हैं फूल चन से और देखते ही देखते महेश पूरी तरह से मंजिल की जो सीमा है उस सीमा को डागना चाह रहे हैं लागना चाह रहे हैं सीमा को और लाश्ट वाइट पे भागते चले गए हैं पूरी तरह से बीनर होना चाह रहे हैं और महेश जीत गए हैं और महेश जी को इनाम कि राशी कहस देते हैं तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं महेश सिंगल हड़ी आज खेल गए कवड़ी बहुत गजब तरीके से जीत हासिल कर लिए हैं और यहां पर फूल चंद और रोम प्रकास पूरी तरह से देखते रहे गए और समदते रहे गए कि यारों प्रकास जीते कैसे महेश और बह ड्टामेटक भात बैदी तो प्यांट कर लिए कि हम सलम्स फेश लोग को अब लागाई कर बहुत बचाए हैं क nep अब प्रकास जीते हो धे का लोग गए लगाए तो ताकर मगर हां की फूल हो गए तो स्पीड आटोमेटिक डाउन हो गया लेकिन फूल चंद से पूछने चाहेंगे फूल चंद आज बहुत पीछे क्यों रह गए पूल चंद समझ नहीं पाएं तो चावल नहीं उड़ा पाएं चावल से पीछे रहे तो काफी अच्छा लगाए थे और अभी बोल नहीं पाएंगे ऐसा लग रहा है जोड़ा सा टेड़े होते जा रहे है तो महज जी आए होसला दिखाए मैसी का धनवाद करते हैं और आखरी जो मटन के पीछ थी उसको भी एंड टाइम में उड़ा लिए तो इस वज़़ा से बिनकर लिए तो महज डिका धनवाद करते हैं और आपको यह चैलेंज कैसा दिखे धनवार